सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेनिंग न्यूज चानल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस न्यूज सबसे पहले पाने के लिए आतंगवादी ओसामा बिनलादिन के बेटे हमजा बिनलादिन के मारे जाने की खबर है उसामा बिनलादिन आतंगवादी संगटन अलकाइदा का सरगना था और हमजा को उसामा को उत्राधिकारी माना जा रहा था हाला कि अमेरिका मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक अभी हम्जा की मौद की पुष्टी नहीं हुई है ये भी साफ नहीं है कि हम्जा की मौद कहा और कैसे हुई हम्जा की मौद में अमेरिका का हाथ है या नहीं ये भी साफ नहीं हुआ है हलाकि अमेरिका के खूफी आधिकारियों ने हमजा की मौत का दावा किया है 2015 में लादेन के बेटे हमजा बिन लादेन ने अमेरिका को धमकी दी थी कि वो अपने पिता की मौत का बदला लेने के लिए अमेरिका पर हमला करेगा जिसके बार अमेरिका ने उस पर दस लाग डॉलर का पुरसका रखा था पिता के हत्यारों का बदला लेने की खाई थी कसम दो मई 2011 को पाकिस्तान के एप्टबाद में अमेरिका सील कमांडों ने उसामा बिन लादिन को मार गिराया था बताया जाता है कि अपने पिता की मौत के बाद हमजा अपनी मा यानि उसामा की तीन जीवित पत्नियों में से एक ख्यार्य सबार के साथ एप्टबाद में ही रह रहा था अलकाइदा चीफ अर्मन अलजवाहिरी ने 2015 में पहली बार हमजा को दुनिया से रूबरू कराया था हमजा ने उस वक्त अमेरिका से अपने पिता की हत्या का बदला लेने की धमकी दी और तबाही मचाने की कसम खाई थी साल 2017 में हमजा को अमेरिकी ग्रह मंत्राले ने वैश्विक आतंगवादी घोशत कर दिया साथ ही अमेरिका ने हमजा के सर पर 10 लाग डॉलर यानी 7 करोड रुपए पुरसकार रखा था हाला कि 2018 के बाद से हमजा को कोई बयान दुनिया की सामने नहीं आया अगर आप कोई न्यूस पसंद आई तो लाइक और शियर करें साथ ही अपने व्यूस हमें कमेंट करके जरूर बताएं डेली ट्रेंडिक न्यूस के रिपोर्ट सब्सक्राइब कीजे हमारे चैनल लेटेस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूस के लिए